हलो व्यूवर्स जैसा कि हम सब जानते हैं कि गर्मिया आ गई है और गर्मियों में हमें ऐसा भोज़न चाहिए जो कि हमें हमारी बॉडी में पानी की कमी को पूरा करें और हमारी बॉडी को कूलिंग एफेक्ट दें इसलिए आज हम बात करेंगे ऐसी 5 सबजियों के बारे में जिनकों की हमें गर्भियों में अपनी डाइट में जरूर एट करना चाहिए ये ऐसी सबजिया हैं जिनसे की आपकी बादी गर्भियों में गूल रहती है और बादी में पानी की कमी नहीं रहती है तो आईए बात करते हैं ऐसी पांच सब्जियों की और उनके गुरों की जिस्में पहले नबर पर है खीरा, कुकंब diu खीरा में कैलरी बहुत कम बात्रा में होती है और पानी भरपोर मात्रा में होता है इसमें मिनरल्स होते हैं, फाइबर होता है और यह लो कैलरी होता है इसलिए गर्मी से बचाब के लिए खीरा और कगडी को सलाद के रूप में अपने मोजन में जरूर एड़ करना चाहिए उसके बाद है लॉकी लॉकी का जूस आजकर बहुत प्रचलन में है यह weight loss में बहुत मदद करता है इसमें मिनरल्स भरपूर मात्रा में होते हैं और यह हाथ को भी मजबूत करता है यह शरीर में कॉलिस्टरॉल को कम करने में भी मदद करता है इसके सेवन से हमारा शरीर हेल्दी रहता है इसलिए लॉकी को हमें अपनी बोचन में किसी ना किसी रूप में अवशे एड़ करना चाहिए पर बाद आता है बैंगन बैंगन बहुत से लोगों को ना पसंद होता है लेकिन इसमें फ्लेवनॉइन्स होते हैं विटामिन्स होते हैं और पोटाशेम होता है बैंगन इंटेस्टाइन और डाइजेशन को बहुत इंप्रूफ करता है इसलिए बैंगन को अपनी डाइट में किसी ना किसी रूप में जरूर एड़ करना चाहिए इसके बाद आता है सीताफल सीताफल हमारी बोड़ी को खूल रखने में मदद करता है इसमें हार्ट डिजीज को बचाने की पूरी ताकत होती है इसमें विटामिक A होता है जो आँखो और स्केन के लिए बहुत अच्छा होता है इसलिए सीताफल को अपनी डाइट में किसी ना किसी रूप में जरूर एड़ करना चाहिए हो इसके बाद आता है करेला करेला में बहुत सारे कुण होते है यह diabetes में बहुत फाइधे मन होता है इसमें low calories होती है और यह intestine को healthy रखता है यह blood sugar के साथ साथ cancer को भी cure करने में मदद करता है इसमें cholesterol को कम कंड्रेटी भी शक्ति होती है इसलिए करेले को किसी ना किसी रूप में अपने भोजन में जरूर एड़ करना चाहिए In short, हमें गर्मियों में इन सबजियों को अपनी उटाइट में ज्यादा से ज्यादा एड़ करना चाहिए और अपनी लाइफ को healthy बनाना चाहिए Thank you, do like and subscribe if you like this video